हेलो, आप देख रहे हैं self Gyan और आज हम डिस्कस करेंगे कि हमने complain की थी और असाइनमेंट के मार्क स्टूडेंट के अपडेट हो गए। तो काफ़ी परेशान था वो स्टूडेंट क्योंकि उनको लगभग छः महीने से ज़्यादा हो गया, सात आठ महीना हो गया असाइनमेंट जमा करके, लेकिन अभी तक मार्क अपडेट नहीं हुए थे। इसके ऊपर मैं कई वीडियो बना चुका हूँ। तो हमने complain की, complain करने के बाद वो marks जो है वो अपडेट हो गए। तो आपको मैं दिखाऊंगा कि स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है आपको भी। तो चलो शुरू करेंगे। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखा रहा हूँ आपको ये mail assignment mark not updated दिसंबर 2020 सेशन के जो हमने भेजा था, ठीक है। तो इसमें हमने एस सी डी ग्रीवेंस को हमने मेल किया था और अपना एनरोलमेंट नंबर लिखा, स्टूडेंट का प्रोग्राम लिखा, उसका नाम लिखा और उसके एम एस जो कोड है एम बी ए के एम एस फोर्टी फाइव के marks जो है वो अपडेटेड नहीं हुए थे। रीजनल सेंटर का नाम लिखा और, और बताया कि हमने जो है दिसंबर 2000 सेशन में हमने भेजे थे। उसके बाद हमने जो मार्क grade card है उसको लगाया जिसमें marks जो है वो दिखाई नहीं दे रहे हैं एम एस फोर्टी फाइव के। आप देखो अक्टूबर में जमा किया तो नवंबर दिसंबर से लेकर और अभी जून चल रहा है, तो लगभग आठ महीना हो गया। तो इतना बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था। तो और उनका लास्ट सेशन था और इसके बाद उनका प्रोग्राम भी एक्सपायर हो रहा था। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ उनका grade card. तो चलो देखो उनका grade card है ये। तो ये उनका पहले नोट कंप्लीटेड आ रहा था यहाँ पे और उनको एक थ्योरी में जो है सी ग्रेड मिला है और असाइनमेंट में जो है बी ग्रेड दिया है अभी अपडेट करके, ठीक है। और इनका जो पहले वाला मैं grade card आपको दिखाऊं तो इनका पहले वाला grade card है ये वाला, ये है इनका, यहाँ पे नोट कंप्लीटेड लिखा हुआ आ रहा है। थ्योरी में जो है उनके सी है लेकिन असाइनमेंट में कोई भी मार्क नहीं है। तो इस तरीके से complain करने से क्या है, उनका जो है असाइनमेंट के marks अपडेट हो गए। तो इसी तरीके से जो है आपको भी मेल करते रहना है जब तक आपके marks अपडेट ना हो, अदरवाइज़ फिर आपको दोबारा जमा करने के, मैं कंफर्म बता रहा हूँ, आपको दोबारा जमा करना पड़ेगा और दोबारा फिर वही छः सात आठ महीने आपको लग जाएगा और आपकी degree हो जाएगी लेट। तो रीजनल सेंटर पे, स्टडी सेंटर पे, एस सी डी ग्रीवियंस पे आपको मेल करते रहना है कि मेरे marks अपडेट नहीं है, पूरा डिटेल लिखना है उसमें अंदर, मेरा इनरोलमेंट नंबर ये, मेरा प्रोग्राम ये, मेरा नाम ये, मैंने इस टाइम पे इस सेशन में जमा किया था और अभी तक मेरे marks जो है अपडेट नहीं हुए, प्लीज़ अपडेट माई marks. ऐसे करके आप जो है अपनी मेल करते रहना है जब तक आपके marks जो है अपडेट ना हो जाए। अदरवाइज़ आपको पक्का दोबारा जमा करना जब आएगा फिर दोबारा यही प्रोसेस होगा और काफ़ी टाइम, लंबा टाइम आपको लग जाएगा। तो प्लीज़ ध्यान दें इस चीज़ को, इनिशिएट लें जिनका लास्ट है, फाइनल चल रहा है, और कोशिश करते रहें, हिम्मत नहीं आने का है इसमें। तो अगर आप अपनी complain नहीं करोगे तो वो उनके सिस्टम से निकल जाएगा। अभी कम से कम वो चेक तो कर सकते हैं कि हाँ उसके असाइनमेंट आए थे कि नहीं आए थे, फिर उनको marks देने हैं कि नहीं देने हैं, और आपके grade card में अपडेट हो जाएंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक।